नमस्कार मित्रो मैं हूँ डॉक्टर तन्वी सिंग आपकी अपने चैनल इटर्नल एड़सेंस क्लासेस फर आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने स्टार्ट किया था राज की इंटर कॉलेज या यू कहें कि लोग से वायोग से जितनी भी सिछख भरती परिक्षाएं होती हैं उनके GS के जो प्रशन आये हैं उनको हम सॉल्व कर रहे हैं तो ये सारे प्रशन पत्र आपके LT exam के लिए GIC exam के लिए और लोग से वायोग के द्वारा जो आयोजित की जाती है राजकी डिगरी कॉलेज परिक्षा यानि GDC उन सभी के लिए बहुत महत्पूर है तो अगर आप LT grade के त्यारी कर रहे हैं GIC के त्यारी कर रहे हैं या GDC के त्यारी कर रहे हैं तो उन सभी के लिए ये GS के जो भी प्रशन पूछे गए हैं ये आपके लिए important होंगे तो हमने इससे संबंदित कुछ वीडियो अपने चैनल पर डाल दिये हैं तो उसी क्रम में आज हम राजकी इंटर कॉलेज प्रवक्ता परिक्षा 2015 जो 15 सितंबर 2015 को हुई थी उसके सामान अध्यन के प्रशन पत्र को व्याख्या सहीत आप सभी के समक्ष रखेंगे यहाँ पर हम GS के प्रशनों को व्याख्या सहीत solve करेंगे current affair के प्रशनों को देखेंगे कि उनके प्रशनों की पूछने की प्रकृति क्या है उसके आधार पर हम जो वर्तमान के परिपेक्ष में current affair की त्यारी करेंगे उसके अलावा reasoning के प्रशनों की प्रकृति देखेंगे और गडित के प्रशनों की भी प्रकृति देखेंगे तो आप लोग को एक पूरा पूरा आइडिया लग जाएगा कि प्रशनों कैसे पूछे जाते हैं तो GS के प्रशनों तो ऐसे ही आपको मिल जाएंगे रही बात current affair की तो उसमें भी यही हेर फेर होगा कि वो वर्तमान के परिपेक्ष में पूछे जाएंगे reasoning और गडित में आकड़ों का हेर फेर हो सकता है या उसे समंदित प्रशन ही पूछे जा सकते हैं तो चलिए हम आज के प्रशन पत्र को solve करते हैं तो सबसे पहला प्रशन सबसे पहला प्रशन है अलबरूनी साथ आया तो अलबरूनी किसके साथ आया तो अलबरूनी जो था वो गजनी के महमूद के साथ आया अब हम इसकी व्याख्या देख लेंगे तो जो एक पूरी कहानी होगी वो हमारे दिमाग में बैठ जाएगी और इस तरह से हम प्रशनों को solve तो करेंगे लेकिन कहीं न कहीं जो उसकी कहानी है वो हमारे दिमाग पर एक अमिट छाप छोड़ेगी ताकि एक्जाम के टाइम में हमें वो स्टोरी ही याद आ जाए और हम confuse न रहें तो हम व्याख्या देखेंगे इसकी अलबरूनी गजनी के महमूद गजनवी के साथ भारत आया यह एक फार्सी विद्वान, लेखक, धर्म गिथा इसकी प्रसिद्ध रचनाये हैं किताब उलहिंद, तहकीक एहिंद इसके अतिरिक्त महमूद गजनवी के दर्बार में फिरदोसी एवं उत्वी आदि विद्वान थे ध्यातव्य है कि महमूद गजनवी ने 2009 इस्वी से 1027 इस्वी तक भारत पर 17 बार आक्रमड किया महमूद के दर्बारी इतिहासकार उत्वी ने उसके आक्रमडों को जिहाद माना है जिसका मूल उद्दे से इश्लाम का प्रसार और बुद्ध परस्ती यानि मुर्ती पूजा को समाप्त करना था अगला प्रश्न है धौली इस्थित है धौली कहां इस्थित है तो धौली जो है वो भूवनेश्वर में इस्थित है इसकी व्याख्या देख लेंगे धौली हिल्स उडीशा में भूवनेश्वर से 8 किलोमीटर दूर दया नदी के खिनारे इस्थित है इस अस्थान से असोक के चतूर दर्श शिला लेखो की एक प्रति प्राप्त हुई है धौली पहाडी को कलिंग युद्ध छेत्र माना जाता है अगला प्रश्ण है फाहियान भारत में आया तो फाहियान भारत में 399 AD में आया चीनी यात्री फाहियान 399 AD में चंद्रगुप्त दुतिय के सासन काल में भारत आया इसने अपने यात्रा वृतांत में मध्य प्रदेश को ब्रामळों का देश कहा प्राचीन काल में आने वाले अन्य विदेशी यात्री विद्वान मैगस थनीज चंद्रगुप्त मौरे के दरबार में आया था डायमेकस बिंदुसार के दरबार में आया था डायो नीसियस असोक के दरबार में और हुइन संग हर्षवर्धन के दरबार में आया तो देखिए फाहियान का तो बता दिया आपको यहां पे बता चल गया कि ये इसमें तो सन पूछा है 399 बेडी लेकिन पूछ सकता है कि किसके सासनकाल में आया तो फाहियान जो था वो चंदरगुप्त दिती के सासनकाल में आया अगर इसी क्वेश्चन को थोड़ा हेर फेर करके पूछेगा तो मेगस्थनीच का पूछ सकता है तो मेगस्थनीच चंदरगुप्त मौरी के दरबार में आया थे डायमेकस जो थे वो बिंदुसार के दरबार में आये थे डायोनीसियस जो है वो अशोक के दरबार में आये थे और हुएनसांग बहुत पुछता है ये हर्षवर्धन के दरबार में आये थे अगला प्रश्ण है निम्नलिखित में से कौन दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जो युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया था तो जो इबराहिम लोदी था ये युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया था इसको देख लेते हैं अप्रेल 1526 को पानीपत के मैदान में इबराहिम लोदी एवं बाबर के मद्ध युद्ध हुआ इसमें इबराहिम लोदी की पराजय हुई इस प्रकार युद्ध में मृत्य को प्राप्त करने वाला यह दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान था इस बात को इतिहासकार नियाम तुल्ला द्वारा भी कहा गया है अब अगला प्रशन देखते हैं कोली या विद्रो लोगों से संबंदी था छोटा नागपुर के आप देख रहे होगे कि इन प्रशनों की प्रग्रुति कितनी कठिन है तो जो लोगी सिच्छक भरती के त्यारी करते हैं उनका जीयस इतना स्ट्रॉंग नहीं होता है तो मेरा उन विद्यार्थियों से यह आगरा है कि आप प्रिवियस येर के पेपर्स को जरूर सॉल्व करके जाईए तो अगर आपकी सब्जेक्ट पकड़ है और आप इन प्रशनों को सॉल्व करके जाते हैं तो आपका दिमाग जरूर खुलेगा एक्जाम के टाइम में तो ये सारे प्रशनों पत्र आप सभी के लिए बहुत ही महत्पुर साबित होंगे तो चलिए देखते हैं कोली विद्रोह लोगों से संबंदित था छोटा नागपुर के कोल विद्रोह 1831 इस्वी के लगभग हुआ छोटा नागपुर के कोलो ने यहाँ विद्रोह उस समय किया जब उनकी भूमी उनके मुखिया लोगों से लेकर मुसलिम तथा सिख कृषकों को दे दी गई इस विद्रोह में कोलो का नेत्रित्व सुर्गा और सिगराय ने किया यह मुख्य रूप से सिंग भूमी पलामू हजारी बाग आदी छेत्रों में व्यापक रूप से फैला था अगला प्रश्ण है विर्सा मुंडा का कारे छेत्र कौन सा था विर्सा मुंडा एक आदिवाशी नेता थे जो मुंडा जाती से सम्बंदित थे वर्तमान भारत में राची और सिंग भूमी की आदिवासी विर्सा मुंडा को भगवान मानकर याद करते हैं यहां इनका कारे छेत्र भी था इन्होंने 1893 से 1900 के बीच मुंडा विद्रोह का नित्रितु किया यह विद्रोह मुंडो की पारंपरिक भूमी विवस्था खूट कट्टी या मुंडारा का जमीदारी या व्यक्तिगत भू स्वामित वाली भूमी विवस्था में परिवर्तन के विरुद्धा फिर से देख लिए विर्सा मुंडा जो था वो एक आदिवासी नेता थे मुंडा जाती से ये संबंदित थे वर्तमान में राची और सिंग भूमी की आदिवासी विर्सा मुंडा को भगवान मानकर याद करते हैं यहाँ इनका कारे छेत्र भी था इन्होंने 1893 से 1900 के बीच मुंडा विद्रो का नेतरितु किया यह विद्रो मुंडो की पारंपरीग भूमी वश्था खुटकटी या मुंडारा का जमिदारी या वेक्तिगत भूश्वामित वाली भूमी वश्था में परिवर्तन के विर्ध था अगला प्रशन देख लेते हैं नाथुला दर्रा भारत की किसे राजे में स्थीते तो दर्रे से भी प्रशन आता है तो इसको भी आप ज़रू देख लिजिएगा सिक्किम यहाँ पे हम सारा देख लेते हैं जोजीला या पिर पंजाल मतलब ये दोनों अलग-अलग पूछ सकता है पूछता है कभी जोजीला कभी पीर पंजाल तो जोजीला और पीर पंजाल जो है वो जम्मु कस्मीर में है नीती और माना दर्रा उत्राखंड के कुमाईू में है शिपकिला और रोहतांग दर्रा हिमानचल प्रदेश में है ये जितने भी दर्रे दियें ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये इतने में से बहुत सा मतलब ये जितने भी है नाथुला हो गया जो जीला, पीर, पंजाल, नीती, माना, शिपकिलार होता है दर्रे तो बहुत सारे हैं लेकिन ये जितने नाम दिये ने बहुत इंपॉर्टेंट है अभी तक का मेरा जो भी अनुभरा है उसके आथार में देखती हूँ यही जितने दर्रे हैं यह घुमा फिरा के पूछता है अगर माले जी यह भी न पूछे और एक भी अलग दे दे तो आपको इन सब के बारे में तो पता है न तो आप बड़े आसानी से उस प्रशन को भी स्वाल कर सकते हैं अगला प्रशन देख लीजिए निम्न लिखित में से कौन सा अस्थान परमाडू शक्ती स्ठेशन के लिए प्रसिद्ध है तो कुडन कुलम जो है वो परमाडू सक्ती स्ठेशन के लिए प्रसिद्ध है इसकी व्याख्या देख लेते हैं तमिल नाडु प्रांत तीरू नेल वेली जिले में स्थित कुडन कुलन नामकस्थान परमाडु सक्ति स्टेशन के लिए प्रसिद्ध है यहां भारत तेवं रूस के सहयोग से 1000 मेगावाट की परमाडु विद्युत परियोजना अस्थापित की गई है अगस्थ 2016 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली से रूस के राष्टपती बलामिदीर पूतीन ने मासको से तथा तमिल नाडु की मुख्य मंत्री जैललिता ने चेन्नाई से वीडियो कॉन्फरेंसिंग द्वारा कुडन कुलन परमाडु विद्युत परियो पूजना की प्रथम इकाई को राष्ट को समर्पित किया था तो यह आपका पूराना प्रश्ण है तो यह समय का करेंट रहा होगा लेकिन इसको ऐसे ही पूसकता है कि निमलिखित में से कौन सा स्थान परमाडु सकते इस्टेशन के लिए प्रसिद है तो आप इसको याद क लिजेगा कुडन कुलम बाकी इसके बारे में जो थोड़ा डिटिल था वो आप जान गए अगला प्रशन देखते हैं यूरोप के नेमलिखित देशों में से कौन खाद्यान उत्पादन में आत्म निर्भर है तो जो इटली है वो खाद्यान उत्पादन में आत्म निर्भ अधिकान्स जनसंख्या नगरी होने के बावजूत क्रिशी प्रधान देश होने के कारण इसे किशानों का देश कहा जाता है ग्यातव्य है कि फ्रांस को वाइन यार्ड की भी उपमा प्रधान की जाती है यूरोप में चार राजधानियों से होकर प्रवाहित होने वाली नदी है कौन सी नदी है तो डैन्यूब नदी है इसकी बारे में देख लेते हैं डैन्यूब नदी जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट परवत से निकल कर पूर्व में बहती हुई काला सागर में गिरती है यह यूरोप की चार राजधानियों से होकर गुजरती है यह हैं बुखारेष्ट, रोमानिया, बेलग्रेड, पूर्व योगोसलाविया, वुडव वेस्ट हंगरी, एवं वियना, आस्ट्रिया वोलगा के पश्चात यह यूरोप की सबसे बड़ी नदी है जबकि राइन नदी स्विजर लेंड में अलपस परवत से निकल कर जर्मनी वन नीदर लेंड में बहती हुई उत्तरी सागर में मिलती है विश्व के सबसे अधिक व्यापार भारवाले बंदरगाह में से एक राटरडम नीदर लेंड इसी पर इस्थित है अगला प्रस्ण देखते हैं हीरे के लिए प्रसिद किमबरले खान अवस्थित है तो ये जो है दच्षिड अफरिका में अवस्थित है इसके बारे में देख लेते हैं किम्बरले दच्छिड अफ्रिका के उत्तरी केप प्रांत की राजधानी ही यह दच्छिड अफ्रिका की विश्व प्रसिद हीरे की खान है ध्यातव वे है कि दच्छिड अफ्रिका संसार का सरवाधिक सोना भंडारक और तीसरा सरवाधिक उत्पादक राष्ठ है यहां का अधिकान स्वर्ण हाई वेल्ड के विट वाटर सरेंड छेत्र में पाया जाता है दच्छिड अफरिका स्थेत जोहांसबर्ग को स्वर्ण नगर की उपमा प्राप्त होती है अब यहां आप देख सकते हैं आपको कितने सारे प्रश्ण एक साथ त्यार हो सकते हैं पहले तो किमबरले की खान कहां पे है यह आतकली दच्छिड अफरिका में है किम्बरले जो है वो दच्छिड अफ्रिका की उत्तरी केप प्रांत की जो राजधानी है यह दच्छिड अफ्रिका की विश्व प्रसिध हीरे की खान है ध्यातव वे हैं कि दच्छिर अफ्रिका संसार का सरवाधिक सोना भंडारक और तीसरा सरवाधिक उत्पादक राष्ट है यहां का अधिकान स्वन हाई वेल्ड के विट वाटर सरेंड छेतर में पाया जाता है दच्छिर अफ्रिका स्थित जोहांस बर्ग को स्वर्ण नगर की उपमा दी गई है अगला प्रेशन है निमलिखित में से भारत के उपराष्टपती कौन नहीं थे इस तरह से भी प्रेशन मना देता है तो आपको राष्टपती, उपराष्टपती, प्रधान मंत्री ये सब का सीक्वेंस या दोना चाहिए तो जो फक्रुद्दिन अलिये में थे ये भारत की उपराष्टपती नहीं थे अब हम इनकी सारी सूची देख लेते हैं भारत की उपराष्टपतीयों की करमवार सूची डॉक्टर S. राधा कृष्णन ये 1952 से 1962 तक थे दूसरा है जाकीर हुसेन ये 1962 में थे फिर थे वीवीगिरी 1967 G.S. पाठक 1979 B.D. जत्ती 1974 M. हिदायतुला 1989 R. वेंकेट्रमन 1984 Dr. संकर द्याल सर्मा 1987 K.R. नारायन 1992 Krishnakant 1997 B.S. सेखावत 2002 मुहमद हामीद अंसारी 2007-17 और वैकयान आइडू जो हैं वो वरतमान में हैं उप्यूक्त सूची सिस्पष्ट है कि जो फकरूदीन अली हैमेद भारत की उपराष्टपती कभी नहीं बने जबकि 1974 में विराष्टपती पत पर आसीन हुए थे अब अगला प्रशन देख लेते हैं भारत में भारत में राज्य सभा किसका प्रतिनिदित तो करती है तो ये करती है राज्यों और संग राज्य छेत्रों का सम्विधान के अनुच्छेद सम्विधान के अनुच्छेद असी के अंतरगत राज्य सभा राज्यों और संग राज्य छेत्रों के प्रतिनिदियों से मिलकर बनेगी अतासपष्ट है कि राज्य सभा राज्यों और संग राज्य छेत्रों का प्रतिनिदित करती है वर्तमान में राज्य सभा में 245 सदस्य है इनमें 239 सदस्य राज्यों का प्रतिनिदित करते है चार संग राज्य छेत्रों का प्रतिनिदित करते है और 12 सदसे राष्टपती द्वारा मनोनित है राज्य सभा एक अस्थाई संस्था है और इसका विगटन नहीं होता किन्तु इसके एक तिहाई सदसे प्रतेक दूसरे वर्स सेवा निवर्ट हो जाते हैं राज्य सभा के सदस्यों की पदावधी 6 वर्स की होती है अगला प्रश्ण है निम्न में से कौन सम्विधान सभा के अध्यच थे? तो सम्विधान सभा के अध्यच थे डॉक्टर राजिंदर प्रशाद इसके बारे में देख लीजिए 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजिन प्रसाद को समिधान सभा का स्थाई अध्यक्ष निर्वाचित किया गया था जबकि प्रारूप समीधी के अध्यक्ष डॉक्टर भीम रॉंबेटकर थे प्रांतिय समभिधान समीधी के अध्यक्ष सर्दार बल्लभई पटेल थे कारे संचालन समीधी के अध्यक्ष के एम उनसी थे भारत में जनमत के निर्माण में मुख्य तत्व होता है स्वतंत्र प्रेस इसके बारे में देख लेते हैं बीसवी सताबदी के युग में स्वतंत्र प्रेस मीडिया जनमत के निर्माण में मुख्य तत्व है यह जनमत को जानने का भी सबसे सरल एवं सुईकृत माध्यम है स्वतंत प्रेस प्रसासन एवं जनता के बीच कड़ी का कारे करता है यह व्यवस्था की समस्याओं मुद्दों तनावों द्वंदों सवालों को रेखांकित करने में प्रेस की भूमी का सरवाधिक प्रमुक होती है विल्की की अभिव्यक्त की अनुसार स्वतंत प्रेस लोक तंतर की रीड है अगला प्रश्ण है नियंतरक और महालेखा परिच्छक द्वारा की गई टिपड़ियों पर कारेवाही करने की प्रथम जिम्मेदारी बनती है किसकी बनती है संसद की फिर से बता देते हैं नियंत्रक और महालेखा परिच्छक द्वारा की गई टिपड़ियों पर कार्यवाही करने की प्रथम जिम्मेदारी जो है वो संसत की बनती है ये बहुत महत्पूर प्रश्ण है इसको ऐसे ही रट लीजिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं समविधान के अनुछे 148 में नियंत्रक और महालेख परिच्छक के स्वतन्त प्रण्पद की विवस्था की गई है यह केंद्र राज्य या किसी अन्य प्राधी करण या संस्था के महालेखा परिच्छक से जुड़े लेखा मामलों को विवस्थापित करता है एवं उनका नि संसथ पटल पर रखते हैं इसके उपरांत संसथ इन रिपोर्टों की जाच लोक लेखा समीती से करवाती है और इसके निसकर्सों से संसथ को अवगत कराती है चुकी राष्टपती के वल रिपोर्टों को संसथ के सदनों के सभा पटल पर रखवाता है और जाच संसथ समीत के द्वारा करवाती है अतर विकल्पसी सही होगा अगला प्रश्ण है कौन सा सहर शहरी विकास मंत्राले द्वारा बनाए गए सर्वेक्षण में भारत के 476 सहरों में से स्वाच्छ भारत रैंकिंग में सिर्ज पर रहा है तो ये उस टाइम का प्रश्ण है तो इस टाइब के प्रश्णों को आपको देखना होगा इस वर्तमान परिपेक्ष में ठीक है देखिए यहां पे व्याख्या में दिया है वर्स 2019 में आवा सेवं सहरी विकास मंत्राले द्वारा है कराये के सर्वेक्षण में भारत के सहरों में स्वाक्ष भारत रैंकिंग इं होगा तो आप उसके परिपेक्ष में देख लिजिएगा अगला प्रश्ण है किस सहर ने स्मार्ट सिटी मिस्टन के लिए केंद्र सरकार को अपना नामांकन सरप्रथम भेजा तो इसका अंसर है पांडी चेरी यह भी उसी टाइम का प्रश्ण है तो आपको वर्तमान विकास को सक्षम करने और प्रद्योगी की मदद से नागरिकों के लिए बहतर परिडामों के माध्यम से जीवन का गुडवत्ता में सुधार करने तथा आर्थिक विकास को गती देने हेतु भारत सरकवार द्वारा की गई एक योजना है देखिए फिर दिया है हाली में नि मिल गया कि हमको वर्तमान परिप्रेश के प्रश्णों को देखना है क्रिकेट से संबंदित तो इसको नहीं देखते हैं क्योंकि यह पुराना हो गया अगला प्रश्ण देखते हैं किस देश में आतंकवादी संगठन इसलामिक स्टेट आई एस ने इस वर्स इद के दिन 115 लोगों को मार डाला तो यह उसी टाइम का प्रश्ण है उसका अंसर होगा इराक तो आतंकवादी गतिविदिया भी जो भी हुई है उनसे संबंदित भी अगर कोई बहुत चेर्चा में मुद्दा रहा होगा तो उसको भी आप जरू देख के जाईएगा यह उस टाइम का प्रश्ण है इसलामिक स्टेट की स्थापना जून 2014 में की गई यह इराक एवं सीरिया में सक्रिय जिहादी सैने समू है यह दुनिया का सबसे अमीर आतंकी संगठन है इसने इराक में इसलामिक स्टेट की स्थापना जून 2014 में की गई यह इराक एवं सीरिया में सक्रिय जिहादी सैने समू है और यह दुनिया का सबसे अमीर आतंकी संगठन है इतना आप यहां से याद कर सकते हैं बाकी वो उस टाइम का वरतमान का प्रश्ण है 2014 में भारत के विदेशी रिड का सबसे बड़ा आव्यव क्या था तो यहाँ पर हमें 2020 का या 2021 या 2022 का देखना होगा तो 2014 का था विदेशी वाड़ी जी वाड़ी जी उधारी तो हम इन्हें नहीं देखते हैं क्योंकि यह हमारे दिमाग में बैठ जाएगा तो हमें इसको न यह देखिए पूछा है श्रमेव जैते कारेकरम निमलखित में से किसके नाम से जुड़ा है तो इस तरह से भारत सरकार दर जितने कारेकरम चलाए जाते हैं उसका क्या अद्धेश है और वो किस के नाम से जुड़ा है इस टाइप के प्रश्णों को भी आपको तयार करना है नरिंद मोदी द्वारा नई दिल्ली में श्रमेव जयते कारेकरम का सुबारम किया गया इसका पूर्ण नाम पड़िदीन द्यालुपाद्ध है श्रमेव जयते है इस योजना का मुख्यों देश श्रम कानूनों में सुधार लाना एवं श्रम प्रक्रिया को बहतर बनाना है इसी के साथ श्रम सुविधा पोर्टल और एक नई लेबर इंस्पेक्शन स्कीम को प्रारम किया गया श्रम सुविधा पोर्टल पर श्रम से जुड़े सभी कानून की जानकारी दी जाएगी अब चलिए अगला प्रशन देख लेते हैं निमनलिखित में से किस एक को भारत में निर्देशित कोर उद्योग में समलित नहीं किया आता है तो कोर उद्योग में जो है सौफ्ट्वेर को नहीं समलित किया आता है इसकी व्याख्या देख लेते हैं निदेशित कोर उद्योगों को किसी अर्थवस्था की बुनियाद माना जाता है निदेशित कोर उद्योगों में आठ उद्योगों को समरित किया गया है तो आप ख्यात कर लिजे कि कोर उद्योग में क्या क्या आता है तो जब आएगा तो आप छाट लेंगे आराम से कोईला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उप्पाद, उर्वरक, इस्पाथ, सीमेंट तथा बिजली इन आठ उद्योगों का अद्योगिक उद्पादन सूचकांग आई, आईपी में 38 फीसदी योगदान है अगला प्रश्ण है, सोनार अधिकांस्तह प्रयोग में लाया जाता है तो सोनार क्या होता है नौ सल चाल को द्वारा प्रयोग में लाया जाता है इसके बारे में देख लिजे सोनार एक उपकरण या उखती है जिसे समुद्र की गहर्याई गयात करने के लिए या जल के नीचे की वस्तुओं जैसे मचली के श्रोत नश्ठ हुए जहाजो और दुस्मनों की पंडुबी का पता लगाने के लिए नौ संचाल को या नौ सेना द्वरा उपयोग किया जाता है इसमें पराश्रव्य एवं और अपश्रव्य ध्वनी तरंगों का प्रयोग किया जाता है विटामिन सी का रासाइनिक नाम क्या है तो विटामिन सी का रासाइनिक नाम है एसकॉर्बिक अमल इसकी बारे में देख लीजिए विटामिन C का रासाइनिक नाम एसकार्विक अमल है मानो शरीर में इसकी कमी से सकर्वी नामक रोग हो जाता है यह जल में विलिय है एवं खटे फलो में प्रचूरता से पाय जाता है जबकि साइट्रिक अमल एक प्रकार का मोनो हाइड्राक्सी ट्राइकार्बो सलिक अमल है यह भी खटे फलो में प्रचूरता से पाय जाता है ट्राइकार्बो क्लिसलिक अमल है यह भी खटे फलो में प्रचूरता से पाय जाता है यह अचार मुरब्बा आदि के परिक्षण में प्रयुकत होता है अगला प्रश्ण है हम कमरें में सूरी का प्रकास पाते हैं किसके दवरण पाते हैं प्रकिर्णन के द्वारार है व्याख़ा देख लिजिए जब प्रकास किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अत्यंत सुक्ष में कड़ मौजूद होते हैं तो इनके द्वारा प्रकास सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है इसे प्रकास का प्रकृर्णन कहते हैं इसी घटना के द्वारा प्रकास हमारे कम्रे तक पहुच पाता है तो ये बहुत इन्पॉर्टन प्रसने इसको पूछता है तो जो समुद्री जल होता है वो बिजली का सबसे उत्तम चालक होता है उपरियुक्त विकल्पों में समुद्री जल बिजली का सबसे उत्तम चालक होगा क्योंकि समुद्र का जल लवडी होता है और ये लवड जल को आयनीकृत कर देते हैं जिससे उसमें इलेक्ट्रान प्रवाहित हो सकते हैं इलेक्ट्रानों के प्रवाह को ही हम बिजली का बहना कहते हैं अता समुद्री जल बिजली का उत्तम चालक है अब देखिए गडित के प्रेश्णों कैसे पूछ रहा है इसका मैं आंसर बता दूंगी इसको आप सॉल्व कर लिजेगा कोई व्यक्ती रूपए 10 में रूपए 11 सेव खरीद कर 11 में तथा 10 सेव बेजता है उसे कितने प्रतीशत लाब होगा देखिए कह रहा है कोई व्यक्ती जो है 10 रूपए में और 11 रूपए में सेव खरीद कर 11 में 10 सेव बेजता है उसे कितना प्रतीशत लाब होता है तो इसका अंसर होगा 21 प्रतीशत कैसे होगा इसको आप सॉल्व कर लिजेगा इस प्रशन का आप स्क्रिन सॉर्ट भी ले सकते हैं और इसको आप सॉल्व कर लिजेगा इसी टाइप के प्रशन पुछी जाते हैं अगला प्रशन देख लीजे ये सब थोड़ा जो गडित के स्टूडेंट है उनके लिए तो ठीक है बाकी स्टूडेंट के लिए थोड़ा कठेन है तो भी आप प्रयास करिएगा जो अब दो विरित एक दूसरे को काटते नहीं है तब उभैनिष्ट इस पर सरेखाओं की अगला प्रशन है पांच हजार का दस प्रतीशत का बीस प्रतीशत कितना होगा तो इसका आंसर होगा सो तो मित्रो इस प्रकार हमने टोटल तीस प्रशनों को देख लिया करेंट के प्रशनों को देख लिया गडित के प्रशनों को देख लिया जीयस के प्रशनों को देख लिया तो आप देख रहे होंगे कि 26 अब इस क्वेशन तो जीयस और करेंट अफेर से मिला के हैं बाकि 3-4 प्रशन गडित के हैं तो आप प्रयास करिएगा गडित के चोड़ दिजेगा क्योंकि लोग से वायों की जितनी परिच्छाएं होती हैं उसमें माइनस मार्किंग भी होते हैं तो आपको यहां पे यह सब काम भी बहुत समधान करना है तो आप इन सभी प्रशनों को देख लीजेगा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बत है तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार